C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर तीन। ईद, सफ़ा अठारह। hindustaan में मुख्तलिफ़ मज़हबों के मानने वाले लोग रहते हैं। उन सब के Tyohaar भी अलग-अलग हैं और वो उन्हें अपने-अपने तरीके से मनाते हैं। उनमें से कुछ ऐसे Tyohaar भी हैं जो पूरे hindustaan में मनाए जाते हैं। ऐसे त्योहारों में ईद, Holi, diwali और Christmas वगैरह बहुत मशहूर हैं। ईद मुसलमानों का सबसे बड़ा Tyohaar है। ईद के दिन नमाज अदा करने से पहले एक मुकर्ररा रकम गरीबों में तकसीम की जाती है। इसे फितरा कहते हैं। इसीलिए इस ईद को ईद उल फित्र भी कहा जाता है। इस दिन हर घर में सिवैयाँ बनती हैं। लोग मिठाइयाँ खरीद कर लाते और घर में भी बनाते हैं। सफ़ा उन्नीस। इसीलिए इसे मीठी ईद भी कहा जाता है। ईद का मतलब ही खुशी और खुशी का Tyohaar है। ये Tyohaar रमज़ान का महीना ख़त्म होने की खुशी में मनाया जाता है। मुसलमान रमज़ान के पूरे महीने रोज़े रखते हैं। रोज़ा सुबह होने से थोड़ी देर पहले शुरू होता है और सूरज डूबने तक जारी रहता है। इस दौरान रोज़ेदार ना कुछ खाते हैं और ना पीते हैं। बस सुबह होने से पहले कुछ खा पी लेते हैं, जिसे Sehri कहते हैं। सूरज डूबने के बाद रोज़ा खोलते हैं, जिसे इफ्तार कहा जाता है। अक्सर लोग Zakaaat भी इसी महीने में निकालते हैं और इसे jarurtmand ओं में तकसीम करते हैं। रमज़ान के रोज़े पूरे होने के बाद जब उनतीसवें या तीसवें रोज़े की शाम chaand दिखाई देता है तो अगले दिन बड़े धूमधाम से ईद मनाई जाती है। सफ़ा बीस। कई दिन पहले से ईद की तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। बाजारों में बड़ी Raunak होती है। कोई कपड़े खरीदता है तो कोई जूते। सिवैयाँ और मिठाइयाँ तो सभी खरीदते हैं। चूड़ियों और कपड़ों की दुकानों पर भीड़ लगी होती है। सब अपनी अपनी पसंद और ज़रूरत की चीज़ें खरीदने में लगे होते हैं। लोग अपने घरों को साफ सुथरा करके सजाते हैं। सफ़ा इक्कीस। ईद की सुबह सभी नहा धोकर नए और साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं और इत्र लगाते हैं। छोटे बड़े सभी ईदगाह या बड़ी मस्जिदों में ईद की नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं। नमाज पढ़ने के बाद लोग आपस में गले मिलते हैं और एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते हैं।
ईद की नमाज पढ़कर वापस आते हुए बच्चों के लिए तरह-तरह के खिलौने और गुब्बारे खरीदे जाते हैं। घर आने के बाद घर के बड़े बच्चों को ईदी देते हैं। ईदी पाकर बच्चे बहुत खुश होते हैं। ईद के मौके पर घरों में खाने पीने का खास एहतमाम होता है। सिवैयाँ और तरह-तरह की चीजें पकाई जाती हैं। इस मौके पर दोस्त, rishtedaar सब मिलकर मुख्तलिफ किस्म के पकवान खाते हैं। सिवैयों और मिठाइयों के भी मजे लेते हैं। सफ़ा बाईस। ईद के दिन ईदगाह के बाहर गाँव और शहर में जगह-जगह मेला लगता है। mithai और खिलौनों की दुकानें सजाई जाती हैं। हिंडोले भी लगाए जाते हैं, जिनमें बच्चे झूला झूलते हैं। ईद के दिन हर घर में बड़ी Raunak होती है। बाजारों में चहल-पहल रहती है और हर तरफ खुशी का माहौल होता है। ईद हमें आपसी मोहब्बत और उख़ुव्वत का पैगाम देती है। असातिज़ा के लिए हिदायत। ईद से मुताल्लिक़ तलबा से गुफ्तगू करवाई जा सकती है। मज़मून की तस्वीरों पर बच्चों से बातचीत करवाई जा सकती है।
सफ़ा नंबर तेईस। पढ़िए और समझिए। ईदी, वो रकम जो वालिदैन या rishtedaar ईद के दिन बच्चों को देते हैं। रमज़ान, इस्लामी साल का नवा महीना जिसमें मुसलमान रोज़े रखते हैं। मुकर्ररा रकम, तय की गई रकम। Zakaaat, माल का चालीसवां हिस्सा जो साल गुजरने के बाद jarurtmand ओं को दिया जाता है। तकसीम, बांटना, Raunak, चहल पहल, धूमधाम, अखुवत, भाईचारा। सोचिए और बताइए। एक, फितरा किसे कहते हैं? खाली जगह। दो, इफ्तार किस वक्त किया जाता है? खाली जगह। सफ़ा नंबर चौबीस। तीन, ईद कब मनाई जाती है? खाली जगह। चार, ईद की नमाज कहाँ अदा की जाती है? खाली जगह। पाँच, रोजेदार सुबह होने से पहले जो कुछ खाते पीते हैं उसे क्या कहते हैं? खाली जगह। छह, ईदी किसे कहते हैं? खाली जगह। बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए। तकसीम, खुशी, रमजान, तैयारियां, दोस्त। सफ़ा नंबर पच्चीस। दुरुस्त मुतज़ाद पर दायरा बनाइए। मिसाल, शाम, आज, कल, सुबह।
इसमें Subah मुतज़ाद लफ्ज़ है, इसलिए इस पर दायरा बना हुआ है। इसी तरह आपको आगे भी मुतज़ाद अल्फाज ढूंढकर उन पर दायरा लगाना है। खुशी, जोश, गम, लुत्फ, बड़ा, छोटा, सीधा, बुलंद, दिन, साल, रात, शाम, खास, साथी, आम, शान, गाँव, शहर, बाज़ार, खेत। दिए गए अल्फाज से पहला हर्फ हटाकर मिसाल के मुताबिक नया लफ्ज बनाइए। मिसाल, चहल, हल। इसमें चा हटाकर हल बना दिया गया है। इसी तरह आपको आगे भी पहला हरफ हटाकर नया लफ्ज बनाना है। दिए गए अल्फाज हैं मतलब, दिखाई, अगले, कपड़े, खत्म, मस्जिदों। सफ़ा नंबर 26। कॉलम अलिफ और बे के सही जोड़ मिलाइए। अलिफ, ईद, Holi, दशहरा, diwali, Christmas. कॉलम बे में अलग अलग त्योहारों की तस्वीरें दी गई हैं। आपको सही Tyohaar के नाम से इनको मिलाना है। सफ़ा नंबर 27। इस सबक में एक लफ्ज है rishtedaar, जो कि रिश्ते और दार से मिलकर बना है, जिसके मानी है रिश्ते वाले। ऐसे ही नीचे के अल्फाज में भी दार जोड़कर मिसाल के मुताबिक नया लफ्ज बनाइए। मिसाल, खबर जमा दार बराबर खबरदार। ईमान जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। शान जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। दीन जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। इज्जत जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। जान जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। ज़मीन जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। लिखिए। ईद के दिन आपको जो ईदी मिलती है उससे आप क्या करते हैं? दी गई खाली जगह पर लिखिए। सफ़ा नंबर 28। कीजिए। ईद कार्ड बनाकर उसमें रंग भरिए। दी गई खाली जगह पर आप एक ईद कार्ड बनाइए और उसमें रंग भरिए। पहेली, कान पकड़कर नाक पे बैठे, नाक चढ़ी कहलाए, लोग उसे आंखों पे बिठाएं, अपनी शान दिखाएं।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा।
समई फनकार सुंबुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi, Bharat के ज़रिए पेश की गई।